नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल spice bell में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे Navratri special sabudana khichdi की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप sabudana लिया है, उसको मैंने पानी में भिगो दिया है। आपको एक बात का ध्यान रखना है, sabudana को भिगोते समय इसको चार से पाँच बार अच्छे से पानी से साफ़ करिएगा, जिससे इसका स्टार्च पूरी तरह से निकल जाए और ये एकदम क्रिस्टल क्लियर पानी हो जाए। अब हमने इसको एक घंटे के लिए रख देना है। एक कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा Oil लिया है और इसमें आधी कटोरी कच्ची मूंगफली को फ्राई कर लिया है। मूंगफली को ज़्यादा जलाना नहीं है। जैसे ही इसका कलर थोड़ा सा चेंज होगा, अब हम इसको निकाल लेंगे। इसी Oil को हम यूज़ करेंगे पूरी रेसिपी में और थोड़े से काजू, इनको भी हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेंगे। काजू का कलर कुछ हल्का चेंज हो गया है, अब हम इनको भी निकाल लेते हैं। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है आप वो ऐड कर सकते हैं, बट मूंगफली को स्किप मत करिएगा। मैंने थोड़ी सी किशमिश ली है, दो चम्मच के करीब। इनको एक मिनट के लिए आपको बस फ्राई करना है, जिससे कि इसका जो सॉफ्टनेस है वो थोड़ी कम हो जाए। अब हमने इनको फ्राई करके रख लिया है। उसी Oil में मैंने एक चम्मच Jeera ऐड किया है। Jeera जैसे ही क्रैकल होगा, इसमें कुछ करी पत्ते ऐड कर देंगे। इनको भी हमने फ्राई करना है। और उसके बाद एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर दी है मैंने। मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं, इनको काट लिया है छोटे पीसेस में। आलू को हमने काफ़ी देर तक अच्छे से रोस्ट करना है, जिससे कि इसका जो क्रंचीनेस है वो बढ़ जाए। मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग सेंधा नमक ऐड किया है और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे इस खिचड़ी का कलर बहुत अच्छा आएगा। इसको थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद इसमें हमने हरा धनिया ऐड कर दिया है। और हमने जो sabudana भिगोया था उसको पानी ड्रेन करके वो भी इसमें ऐड कर दिया है। यहाँ पर हम एक नींबू का रस ऐड करेंगे। मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च और ऐड की है इसमें। नींबू का रस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या बढ़ा सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमने फ्राई करके ड्राई फ्रूट्स रखे थे, मूंगफली, काजू और किशमिश, वो हमने ऐड कर दिया है। आप चाहे तो इसमें आलमंड्स भी ऐड कर सकते हैं या फिर और कोई चीज़ आपको पसंद नहीं है तो हटा दीजिएगा।
तो हमारी ये 10 से 15 मिनट में खिचड़ी रेडी हो जाती है और इतनी टेस्टी है कि सबको पसंद आएगी। इसको सर्व करते समय थोड़ा सा धनिया से गार्निश कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। आप हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारी रेसिपीज़ को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.